इंडिया नाम से इसलिए डर लगने लग गया है क्योंकि पूरा भारत अब जुड़ने लग गया है जिसने देश का टुकड़ा किया वो देश वक्त और जिसने देश को जोड़ा वो देश विरोधी यह क्या का नियाईक संगत बात है कि बरामनवाद मनुवादी जो है लोग हमारे उपढर कोछ अपना हिंदू राष्ट्रना बना दे उस राष्ट्र से बचाने के लिए मनुवादी से बचाने के लिए सब को अपना हाक मिले सब उसमें धरम बराबर होते है उस समय मुलायम सिंग यादव ने सदन के अंदर ये पस्ताव रखा था कि इंडिया का नाम बदल कर भारत रख दिया जाए तो पूरी भारतिये जंता पार्टी सदन में विरोधा भास दिखा रही थी ये सब लोगों को धोका दे रहे हैं कोई युबा कई बड़े वुजुर्ग कोई खिलारी कोई नारी सम्मान की बात करता है उसके चड़ित पर बात करते हुए पकिस्तान की बात ले आते हो मैं राजुत्दीन गादरे बहुजन मुक्ति पर्टी और हम लोग एक विचार धारा है बहुजनों को मुक्ति दिलाने वाला काम कर रहे हैं हम लोग उस मुक्ति पर सबसे पहले में आप लोगों को जानकारी दे दू कि हमारा देश इंडिया दैटिस भारत है ये लोग आपस में सड़ियन तुर रचा रहे हैं को इंडिया आई एन डिया उसका अलग है नाम और जो हमारा इंडिया दैटिस भारत लिखा गया भारतिय इवे वे पुरा खोल करके बतला दिया कि ब्रह्मन्वाद मनुवादी जो है लोग हमारे उपर कुछ अपना हिंदू राश्टर ना बना दे उस राश्टर से बचाने के लिए मनुवादी से बचाने के लिए सब इसमें धरम बराबर होते हैं समता समानता नियाए बंदोता और स्वतंतुरता पराधारित हमारा जो भी मसावाद का मजब है वो इस देश का मूल निवासी है क्योंकि यहां जो रहने वाले S.C.A.S.T.O.V.C. माइनोरिटीज के लोग हैं वो एक ही परिवार के एक ही बोद में भारत के लोग हैं एक ही इंडिया के लोग हैं लेकिन जहां ये गए जहां ये गए वो गए सब के अलग अलग सिक्पो धरम ऐसी ऐसी विचारदारा अलग अलग हुई है लेकिन अरे भाई सब 10 करोड नी तुम 50 करोड का इनाम रख लो अभी देखो ना सनातन वाले या कोई भी यहां से भाग गए उठा करके जहां बहुजन का राज होगा वह सनातन हो या हिंदु वादी हो या मनु वादी हो यानि देश का जो कत्तार होगा वो यहां से भाग जा चारदारा से सब बलड के भाई हैं दियनने के भाई हैं मैं आपको बतला दूँ बारतिया जनता पार्टी उस जहरीली दोक मुखी तरह निरंतर भारत की जनता को मुर्ख बनाने का काम कर रही है आप यह बताईए यही भारतिया जनता पार्टी जब 1999 से 24 के भीट में सरकार उससे में मुलायम सिंह यादव ने सदन के अंदर ये पस्ताव रखा था कि इंडिया का नाम बदलकर भारत लग दिया जाए तो पूरी भारतिये जंता पार्टी सदन में विरोधा भास दिखा रही थी आप ये बताइए पिछले 9 साल से भारतिये जंता पार्टी की सरकार है अजिस देश के अंदर लेकिन अचानक इंडिया गठवंधन बन जाने के बाद पिछले 15 दिनों से इंडिया इंडिया से डपने लग लगंजा ये बताइए इंडिया अगर घुलामी प्रटी का प्रदीक है तो आप ये बताईए, Skill India, Digital India, Make in India, Startup India, Kelo India, ये तमाम जो योजना है, वो भारते जंता पार्टी को क्यों भार रही थी? तो दिक्कत क्या है भारत से? उससे कहीं ने कहीं देश की जनता को लग गया, कि ये भाई चाड़ा खात्मा करने वाले लोग नागपुर से दिल्ली की सत्ता पर बैठ गये हैं, और दिल्ली की सत्ता कुखार फेकने के लिए पुड़े भारत के लोग बसुदर पुटमंक के नाम पर एक हो गये हों, और जि सुनिए, हमें डरनी लग रहा है, जिनको डर लग रहा है, इसलिए तो उन्हों ने आनन फानन में पांस दिन का सदन बुलाया, क्यूंकि आने वाला जो चार-पांस राज्ये का जो चुनाब है, वहां की जनता ने मन बना लिया है, कि कैंद्र की सत्ता को उखार फेकनी है, रोसमी फाइनल है, उससे कहीने कहीं डर गई है, आप ये बताइए, ये वही भारतिये जनता पार्टी है, जिसने आजादी से पहले जिन्ना के साथ गट जोड करके पाकिस्तान बनाया था, ये वही भारतिये जनता पार्टी है, स्यामा परसाद मुकर जी, स्यामी परांच जिसको हम कहते हैं उत्तरपरदेश उसके अंदर सरकार में सामिल थे यह वही वारतिय जंदा पाटी है जो मुस्लिम लिग के साथ बंगाल के अंदर सरकार के अंदर सामिल है सिंद्ध के अंदर सरकार में सामिल था जिसने देश का टुकड़ा किया वो देश वक्त और जिसने देश को जोड़ा वो देश विरोधी यह कहा का न्याइक संगत बात है लेकिन पत्रकार कुछ पत्रकार लोग टीवी और अखवार के माध्दम से उन पर सवाल या निसान उठा रहे हैं हम अंडिया है सब इंडिया नहीं है 28 दल लुटेरों का दल हो गया है उनसे कहीं जादा चुटमुट गटवंदन के लोग उनके दल में सामिल है जिनके कहीं तो विधायक नहीं है 38 चोटे मोटे गटवंदनों को एक एंडिया का नाम दिया गया और दूसरों पर उंगली उठाते हैं बाई ये दो देश को जो है बरबाद करने वला गटवंदन है मोटी जी ने खुद कहा था कि इनके कपड़ों से पहचाने जाएंगे जो देश द्रोई हैं ये देश द्रोई आज नंगे हत्यार ले करके नंगी तलवारे ले करके दोड़ते हैं इनके कपड़ों से पहचानी आप ये आग लगा देना चाहते हैं देश को ये तिरंगे को मैं पूछना चाहता हूँ जो तुरंगा होता है वह तिरंगा नीचे लगाते हैं जो इनका कलर होता हैkiem बरबात कर देना चाहते हैं चाहिए जो बहुचन समाज के खिलाप में गलत तुर्दुस परचार कर रहे हैं और जो SC, ST, OBC माइनोरिटी जो DNA के भाई है उन्हें बाटने का काम करते हैं और वो मैं आप लोगों के चैनलों से माध्यम से कह देना चाहता हूँ पूरे देश वासियों से बाई पूरे देश वासियों से बाई चुना सुनिए एक मिनट अरे ये साब इनकी कट कुतली बन गई है जिसका ये नाम लेते हैं पाकिस्तान लेते वे इनना इडरते हैं पाकिस्तान से इसी ले लो वो न्याय व्यावस्ता कितनी बढ़िया है कि परदान मंतरी के खिलापी सुनिए उसके लाल आखों की खम्याजा है कि हमारा अनुराचल परदेश चाइना ने दिखा दिया उत्राखंड का चमोली जीला और पिढोडा गट इन्होंने चाइना के मैप में दिखा दिया लेकिन उसके लाल आखे काम नहीं की उस लाल आखे की बदोलत ही टेस के वो तमाम जो ट्रेडिंग का आपने देखा होगा जो लोन और करजे में डुगे जो 300 क्रोर का जो लोन भारत को उपर चाइना को उपर आ गया यह कहां से आया बैया पूरा नोएडा चाइना के कबजे म आ गया लेकिन पूरी जो मंत्री मंडल है उनकी चुपी और पूरे जो नोएडा के अंदर ही तो है मीडिया के तमाम मीडिया को दिखता नहीं है कि को तमाम मीडिया किसमें लगी हुई है मनुबादी विचारधारा को परचार परसार करने में किसका परचार परसार करने में मोदी जी का परचार परसार करने में किसका परचार परसार करने में देश को तोड़ने के परचार परसार में किसका परचार परसार करने में देश की युवाओं को नकसली अरबन और नकसल बताने में अरे मेरे भाई इन लोगों को देखे जो अनसी ये बात करते हैं हजरत ओरंग जेव सहाब की उन्होंने समता समानता नियाई बंधूता पर काम किया उनके डैडी जो है एक गलत खर्च कर रहे थे उन्होंने अपने देश अपने बाप को भी जेल में भेज दिया था क्योंकि जंता का पैसा है यह बाहर ना जाए और उन्होंने अखंड भारत बना दिया था और आज इन्होंने खंडित कर दिया है और यह उस खंडित कर देने के नाम पर अपने आपको अखंड भारत बना दे का नाम लेते ह यह देश के दुसमन गद्दार हैं लोग। सुनिए करणी और कत्नी में बहुत डिफ्नेंट हुआ जिसने देश का खंडित किया हो उसके अंदर कभी यह जग सकता है कि वह अखंडित करने की बात करता हो। आप यह बताईए समय समय पर देश के लोगों को देश के युवां को देश के छात्रों को जब भी सरकार से सबाल पूछता है तो उसको आप पाकिस्तान वेजने की बात करते हो। जो देश को धर्मों में बात रहा हो। जो देश को मंदिरों मस्जीद के नाम पर बाता जा रहा हो। पूरफेसर को जेल में बंद कर दिया जा रहा है। बहुजान एका के वो तमाम नेताओं पर कारवाई कर दी जा रही है। आपको नहीं पता लालू परसाद यादव को जेल में डाल दिया गया। आपको ने पता मायबती को बिठा दिया गया आपको ने पता अखलेस यादाब को जंगल लाज के नाम से संभोधन क्या गया आपको ने पता चंसेखर को साथ क्या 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 गया आपको यह ने पता तमाम एस्टेलिन को क्या कहा जा रहा है आपको ने पता कि साउथ में तमाम मुमिका नहीं है जिस अंबेटकर ने नारी को समानता लाया उठाया देश की समधान को गुरबान वित किया जिसके पास इतनी डिगडियां थी सरकार पेरिया है कि उनके बारे में चौरचा ना हो यसलिए तो आप बिलकुल सही बात किए पास्थ कर्टकार महोदे यह जो बातrement पूरत की है इका को लेकर बात करता है बात यह करता है सरकार खत्रे में नहीं नहीए आप ये बताईए उनके जो तमाम परचार जिवी पतकार अगर फिल्ड पे उतरते हैं तो उनको देश की लोग उन्हें भगाते हैं तो आपको ने पता सरकार खत्रे में है कि नहीं है आप ये बताईए बहुजनों की भूमिकाय बढ़ेगी दोजा 24 के अंदर और दोजा 24 में भारत जुरेगा इंडिया जीतेगा और बहुजन और समता फिर से उबरेगा